Hello friends and dear student, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Psychosis के बारे में। तो क्या होता है Psychosis? तो Psychosis भी एक मेंटल डिसऑर्डर है और इसको अगर एक दो शब्दों में कहना चाहें तो हम कह सकते हैं कि पागलपन, ठीक है ना। आदमी का दिमाग थोड़ा सा फिर जाता है, जिसको कहते हैं कि अल्टर हो गया है, दिमाग चल गया है, उसी कंडीशन को बोलते हैं Psychosis. अब इसकी हम लोग किताबी डेफिनेशन क्या है वो देख लेते हैं। तो Psychosis is a mental condition या mental disorder in which affected person disconnected from reality including hallucination and delusion. अब ये Psychosis क्या है, तो कह रहे हैं कि ये एक मेंटल कंडीशन होता है जिसमें अफेक्टेड पर्सन रियलिटी से डिस्कनेक्ट हो जाता है। रियलिटी से डिस्कनेक्ट होने का मतलब क्या है, तो ये एक दो एग्जाम्पल्स दिए यहाँ पे, जैसे कि हेलुसिनेशन, सीइंग और hearing things that do not exist. अब जिसको ये Psychosis की दिक्कत है उसको ऐसा लगता है कि मैं कोई चीज़ देख रहा हूँ, मैं कुछ सुन रहा हूँ, लेकिन हकीकत में होता क्या है कि वो कुछ देखता नहीं है, कुछ सुन नहीं रहा होता है। समझ में आ रही बात? लेकिन होता क्या है कि जिस चीज़ के बारे में वो सोच रहा है कि मैं देख रहा हूँ या सुन रहा हूँ, हालांकि वो चीज़ वो चीज़ हकीकत में एग्जिस्ट करती ही नहीं है, वो सिर्फ उसके दिमाग का एक फुतूर होता है। समझ में आ रही बात? क्योंकि उसका दिमाग ख़राब हो गया है तो उसको ऐसा लगता है कि मैं कुछ चीज़ें देख रहा हूँ, कुछ तो देखते हैं ना कि बड़बड़ाने लगते हैं वो, उसको लगता है मैं कुछ सुन रहा हूँ, हालांकि वो ऐसी कोई चीज़ होती ही नहीं है। उसी को कहा है कि अफेक्टेड पर्सन डिस्कनेक्ट हो जाता है किससे, रियलिटी से, ठीक है ना। जैसे कि हेलुसिनेशन हो गया। और दूसरा क्या है, डिल्यूशंस। डिल्यूशन का मतलब यह है कि फॉल्स और अनरियलिस्टिक बिलीव्स एंड ओपिनियन। जो मतलब आदमी पागलपने की तरफ जा रहा है, जो मेंटल डिसऑर्डर जिसको हो गया है, तो वो कुछ मतलब ऐसी बातें, कुछ ऐसे बिलीव्स, कुछ ऐसे ओपिनियन बना लेता है जो कि सही नहीं होती हैं, जो कि रियलिस्टिक नहीं होती हैं, जो कि रियलिटी से बहुत दूर होती हैं, लेकिन वो उनको वो सही मानने लगता है। तो ये दो एग्जाम्पल्स है किसके, डिस्कनेक्टेड फ्रॉम रियलिटी के, ठीक है। और इस कंडीशन को, Psychosis को हम लोग स्कीजोफ्रेनिया भी बोलते हैं, और बहुत सारे लोग इसको शीजोफ्रेनिया बोलते हैं, कुछ लोग शीजोफ्रेनिया बोलते हैं, ठीक है ना। उसको मूड अल्टरिंग भी कहते हैं हम लोग। अब इसकी एटियोलॉजी क्या है, तो एग्जैक्ट इसका जो कॉज है वो हमको मालूम नहीं है। बहुत सारे फैक्टर्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, जैसे कि ब्रेन के अंदर सिस्ट हो गया, सिस्ट मतलब छोटे छोटे दाने हो जाते हैं जिसमें फ्लूइड भर जाता है, या ट्रॉमा हो गया, या सर्टेन टाइप ऑफ एपिलेप्सी, या कुछ एपिलेप्सी आपने पढ़ा एपिलेप्सी के बारे में, तो कुछ एपिलेप्सी है उसकी वजह से भी Psychosis हो सकता है। ऐसे ही क्या है, अल्कोहल और मेथामफेटामीन दोनों की वजह से भी हो सकता है, ठीक है। ऐसे ही स्ट्रोक की वजह से भी ये Psychosis हो सकता है।
यानी ब्रेन को ब्लड की सप्लाई नहीं हो पा रही है। जेनेटिक फैक्टर की वजह से हो सकता है, ब्रेन में इंजरी हो गई तो उसकी वजह से भी हो सकता है, या कुछ दवाएं भी Psychosis कॉज कर सकती है, जैसे कि स्टेरॉइड हो गया या स्टिमुलेंट्स जो दवाएं आती हैं उनकी वजह से भी ये हो सकता है। अब इसकी pathogenesis क्या है, तो कोई भी एटियोलॉजिकल फैक्टर जैसे कि मान लीजिए ब्रेन सिस्ट हो गया, ट्यूमर हो गया या इंजरी हो गई, तो कोई भी तो कोई भी एटियोलॉजिकल फैक्टर पहले होगा, फिर उसके बाद क्या होगा, न्यूरो इन्फ्लामेशन, यानी जो न्यूरॉन है हमारे ब्रेन के, जो नर्व जो नर्व्स हैं, जो न्यूरॉन्स हैं, उनके अंदर इन्फ्लामेशन हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या हो सकता है, उसके बाद इम्प्रॉपर बैलेंस ऑफ न्यूरोकेमिकल्स, जो न्यूरोकेमिकल्स हैं उनका बैलेंस बिगड़ जाता है। फिर उसके बाद क्या है, ब्रेन का डिसफंक्शन होता है और Psychosis हो जाता है, यानी ब्रेन अपना काम सही से नहीं कर पाता है तो आदमी क्या अल्टर उसका दिमाग हो जाता है, Psychosis कंडीशन में पहुंच जाता है। दूसरा यहाँ से न्यूरो इन्फ्लामेशन हुआ तो उसमें फिर क्या होता है, न्यूरो प्रोग्रेसिव चेंज आता है, यानी ये कि अब जो न्यूरॉन है वो धीरे धीरे क्या होता है, ख़राब होने लगते हैं, डिग्रेड होने लगते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है, डेथ हो जाती है ब्रेन सेल की यानी न्यूरॉन की, और फिर Psychosis हो जाता है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन यहाँ पे लिखना छूट गया है, भूल गया हूँ, इसको मैं पीडीएफ में ऐड कर दूंगा। तो इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन क्या है, तो एक दो तो आप यही ऐड कर दे सकते हैं। तो एक एक क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आप ये डाल देंगे हेलुसिनेशन, यानी आदमी उसको ऐसा लगेगा कि मैं कुछ सुन रहा हूँ, कुछ देख रहा हूँ, लेकिन उसकी कोई हकीकत नहीं होगी। इससे क्या होगा, डिल्यूशंस हो गया, ठीक है। इसके अलावा ऐसा होगा कि जैसे आदमी वो बात कर रहा है, ठीक है ना, तो अभी एक टॉपिक पे बात कर रहा है, अभी एक टॉपिक वो पूरी हुई नहीं तब तक जंप मारता किसी दूसरी टॉपिक में शुरू कर देता है। तो ये भी एक तरीके का एक सिम्टम है किसका, Psychosis का। दूसरा एक सिम्टम क्या है इसका कि आदमी मतलब बिना कोई बात के बात वैसे ही बकना शुरू कर देता है। आपने भी देखा होगा कि बड़बड़ाते रहते हैं, तो ये भी एक सिम्टम होता है किसका, Psychosis का, ठीक है। अब इसका नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट क्या है, तो कोई ख़ास इसका नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट नहीं है। हाँ ये कि इन्वायरमेंटल चेंजेस लाना चाहिए, जिस इन्वायरमेंट में रह रहा है जहाँ पे उसको दिक्कत क्रिएट हुई है तो उसको बदलना चाहिए, कोई दूसरे क्लाइमेट में लेके जाना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही क्या कहते हैं, प्रॉपर केयरिंग करनी चाहिए, उसकी जो फैमिली मेम्बर है उनको चाहिए कि उसकी देखभाल करें, कहीं उल्टा सीधा काम ना कर दे। ऐसे ही एक्सरसाइज भी क्या है, थोड़ा सा अच्छा रहता है, तो एक्सरसाइज करना चाहिए। नॉर्मल इंसान नॉर्मल कंडीशन में भी हमको एक्सरसाइज रोज़ाना करना चाहिए। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में इसकी जो दवाएं आती हैं इसको दो तरीके से बांट रखा है, वरना एक ही में आप डाल सकते हैं इसको, टिपिकल एंटीसाइकोटिक्स या एंटीसाइकोटिक ड्रग्स, और दूसरा है एटिपिकल। टिपिकल मतलब जो मतलब आम तौर से यूज़ होती हैं, कॉमनली यूज़ होती हैं, यूजुअली यूज़ होती हैं। एटिपिकल जो मतलब असामान्य है, जो मतलब कॉमनली यूज़ नहीं होती हैं। तो टिपिकल वाली जो है इसमें से एक दो एग्जांपल्स याद कर लीजिए आप, जैसे कि हेलोपेरिडोल हो गया, क्लोरप्रोमाजीन हो गया, थिओक्थिजेन हो गया।
ऐसे ही फ्लूफेनाजीन हो गया, ठीक है। और एटिपिकल में आ जाएगा आपका क्लोजेपिन, ओलेंजेपिन, ठीक है, रिस्पेरिडोन और हो गया एरिपिप्राजोल। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट के। तो इसी के साथ में ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो रहा है। फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। अगर ये हमारी कोशिश आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिए ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। Thank you so much for watching.